हाय ब्यूटीफुल, कैसे हो आप सब? तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी आप अपने घर पे ही कैसे रोज़ सोप बना सकते हो। हाँ जी, मार्केट से महंगे महंगे साबुन लाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने घर पे ही नेचुरल ऑर्गेनिक रोज़ सोप बना सकते हो बहुत ही आसानी से। तो उसके लिए हमें चाहिए थोड़े से गुलाब की पत्तियाँ, और ये जो आप देख रहे हो ये ग्लिसरीन बेस्ड सोप है। तो आप इसको मीशो से भी बाय कर सकते हो, मैंने ये मीशो से लिया था। आप ग्लिसरीन सोप बेस करके सर्च करोगे ना तो आ जाएगा निकल के। और ट्रांसपेरेंट होता है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता इसका, कोई केमिकल नहीं होता इसमें, और काफ़ी अच्छा होता है और महंगा भी नहीं होता, ठीक है। तो काफ़ी सस्ता पड़ा था मुझे ये, एक सौ अट्ठाईस रुपये के करीब, काफ़ी बड़ा सारा आ गया था। और आ, मतलब का तीन बार इसमें मैं साबुन बना चुकी हूँ, ठीक है। तो आप ये मीशो से ले सकते हो। उसके बाद आपको गुलाब की पत्तियों को थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेना है, ओके। या आप गुलाब जल डालकर भी पीस सकते हो, आपकी मर्जी है। मैंने इसको पानी डाल के पीस लिया था, थोड़ा सा बारीक पीस लेना गुलाब की पत्तियों को। और फिर ये ग्लिसरीन को आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के और बिल्कुल धीमी आंच पे इसको आपको मेल्ट करना है। अगर आप तेज़ करोगे ना आज तो ये लग जाएगा, बहुत ही जल्दी लग जाता है। या तो ये करना कि किसी बर्तन में पानी ले लेना और फिर इस सोप को आ, मतलब उस पानी के अंदर रख के, जैसे दूसरे बर्तन में पानी लेना और फिर सोप वाले बर्तन को पानी के अंदर रखना, या फिर मेरी तरह डायरेक्ट गैस पे रख रहे हो तो आंच को बिल्कुल धीमा कर लेना है, ठीक है, ताकि ये लगे ना। और फिर ये जल्दी मेल्ट हो जाएगा। मेल्ट होने के बाद, मतलब मेल्ट होना तब तक चलाते रहना है, इसको लगने नहीं देना है। और फिर मेल्ट होने के बाद आपको इसमें ये जो हमने गुलाब पीसा था उसको सिंपल मिला देना है। आप इसमें विटामिन ई के कैप्सूल भी डाल सकते हो, स्किन के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। अगर आप डाल रहे हो तो दो से तीन कैप्सूल डालना, ज़्यादा नहीं डालना। और फ़िलहाल मेरे पास नहीं थे क्योंकि ये वीडियो मैंने मायके में बनाई थी, तो मैं ज़्यादा सामान अरेंज नहीं कर पाई, इसीलिए मैंने सिंपल ही बना दी, ठीक है। कोई ज़रूरी भी नहीं है कि भाई आपको डालने ही डालने, नहीं, आप मन करे तो डाल सकते हो, ओके। और उसके बाद जो ये सोप मोल्ड है हम इसमें इसको पलट देंगे और गरम-गरम ही आपको ये डालना है क्योंकि थोड़ी ही देर में जम जाता है, ओके।
और इसको अच्छे से डाल के, अगर आप डिज़ाइन के लिए इसके ऊपर गुलाब की पत्तियाँ लगाना चाहो ना, तो आप पहले गुलाब की पत्तियाँ बिछाइएगा इस मोल्ड में और फिर ये soap बेस डालिएगा। ओके, बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन निकल के आता है। लेकिन पहले मैंने ध्यान नहीं किया था और बाद में माइंड में आया कि हाँ ऐसे करना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं। हमारा मेन पर्पज़ क्या है कि soap कैसे बनाते हैं वो दिखाना। ओके, तो ये आपने देख ही लिया है, कोई मुश्किल नहीं है soap बनाना। इसको हम थोड़ी देर फ्रिज में रख के और 10 से 15 मिनट में ये जम जाता है और इसको निकाल लेंगे। और काफ़ी अच्छा soap, ऑर्गेनिक, मतलब बिना केमिकल का साबुन बन के तैयार होता है। आप फेस पे लगाओ, बॉडी पे लगाओ, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। और इसी तरीके से आप बहुत सारे soap बना सकते हो, जैसे कि नीम soap, एलोवेरा soap, मुल्तानी मिट्टी soap, ठीक है ना। तो मेथड यही यूज होगा, सिंपल आपको ऐसे ही करना है। सिर्फ आपके पास एक ये मोल्ड होना चाहिए और एक ये ग्लिसरीन बेस्ड soap होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास ये मोल्ड भी नहीं है ना, तो आप क्या करना, आप जैसे ये डिस्पोजल होते हैं ना, डिस्पोजल में आप जमा सकते हो साबुन को, ठीक है। सिर्फ आपको soap बेस ग्लिसरीन लेना है और आप डिस्पोजल में या फिर कटोरी में भी जमा सकते हो, आ, वैसी शेप निकल के आ जाएगी। ज़रूरी नहीं है आपको ये मोल्ड ख़रीदना भी, ठीक है। और वीडियो ज़रा से भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye.